दोस्तों, अगर कोई एवरेज अमेरिकन अगर किसी भी तरह अपनी 50 परसेंट इनकम सेव कर ले और इसी तरह अगर वो इसे काफ़ी सालों तक करता रहे तो उसे इलॉन मस्क जितनी वेल्थ जमा करने में एक करोड़ फोर्टी सेवन लाख साल लग जाएँगे। या फिर अगर कोई एवरेज इंडियन मिडिल क्लास इंसान अपनी 50 परसेंट सैलरी सेव करता है तो उसे पाँच करोड़ साल लग जाएँगे गौतम अदानी जितनी वेल्थ जमा करने के लिए। अब दोस्तों, ये सब रियलिटी में पॉसिबल नहीं है, क्योंकि इतनी लंबी ज़िंदगी किसी की होती नहीं है और ना ही हम डिसिप्लिन के साथ इतने लंबे टाइम तक सेव कर सकते। इतने साल तो क्या लोग अपनी ट्वेंटी और थर्टीज में भी बराबर सेविंग्स नहीं करते। लेकिन फिर भी बहुत लोग अपनी लाइफ में कुछ खास सेविंग्स करते नहीं है, उनके पास कुछ खास डिसिप्लिन होता नहीं है और ना ही उनके पास कोई कॉलेज की डिग्री होती है। फिर भी वो अपनी लाइफ टाइम में बहुत अच्छी वेल्थ क्रिएट कर लेते हैं। जैसे यही इलॉन मस्क और गौतम अदानी, ये दोनों भी कॉलेज ड्रॉप आउट्स है। तो कहने का मतलब ये है कि हमारी लाइफ टाइम में किसी एक आदमी का इतना पैसा कमाना प्रैक्टिकली पॉसिबल है, क्योंकि ये लोगों ने ऐसा करके दिखाया। लेकिन अगर आप सिर्फ़ वही चीज़ें फॉलो करते हो जो आपको बचपन से सिखाई जाती है स्कूल और अपनी सोसाइटी से कि आपको बस पैसा सेव करना है, कॉलेज की डिग्री हासिल करना है और सेफ़ जॉब ढूंढना है, तो आप अपनी लाइफ टाइम में मिलियन तो क्या करोड़पति भी नहीं बन पाओगे। और इसका प्रूफ आपकी आँखों के सामने है, क्योंकि दुनिया की ऑलमोस्ट आधी पॉपुलेशन मतलब वर्ल्ड के 50 परसेंट लोअर क्लास के लोगों के पास जितनी वेल्थ है, उससे ज़्यादा तो यही दो लोगों के पास है। तो ये बात तो पक्की है कि हमारी एजुकेशन सिस्टम में और सोसाइटी के लोगों के MINDSET में कुछ तो गड़बड़ है। तो इसीलिए फाइनेंशियल फ्रीडम अचीव करने के लिए और एक्चुअल वेल्थ क्रिएट करने के लिए आपको उन लोगों से एजुकेशन लेनी है जिनकी फाइनेंशियल नॉलेज स्ट्रांग है, जैसे ये RICH और बिलियनर्स या फिर फाइनेंशियल एक्सपर्ट्स, ना कि उन लोगों से जो खुद ही स्ट्रगल कर रहे हो। और अगर हम फाइनेंशियल एजुकेशन की बात करें तो ROBERT KIYOSAKI की book rich dad poor dad financial education की दुनिया की सबसे बेस्ट बुक मानी जाती है, जिसने काफ़ी सारे लोगों की लाइफ को बदला है। तो इसी ऑथर की इन सारी किताबों में से आज हम कुछ इंपॉर्टेंट लेसन सीखने वाले हैं। तो अगर आप भी फाइनेंशियली फ्री लोगों में आना चाहते हो और अपने लिए वेल्थ बिल्ड करना चाहते हो तो उसके लिए ये VIDEO को एंड तक जरूर देखना, आपको इससे बहुत सारी इंटरेस्टिंग चीजें सीखने मिलेगी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, फाइनेंशियल फ्रीडम अचीव करने के लिए और एक्चुअली में अमीर बनने के लिए आपको सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप ये लेना है कि आपको अपने टाइम को अपनी इनकम से अलग करना है, मतलब disconnect your income from time. अब इस चीज़ को हम थोड़ा डिटेल में समझते हैं। दोस्तों, हमारी लाइफ में जितने भी खर्चे होते हैं उन्हें पूरा करने के लिए हमें कोई ना कोई तरीका ढूंढ निकालना पड़ता है पैसे कमाने के लिए। तो आप इन चार में से किसी एक कैटेगरी में तो गारंटीड रहोगे ही। ये चार कैटेगरी है ई एस बी आई। इस पहली कैटेगरी में एम्प्लॉयज आते हैं, जिसमें सबसे ज़्यादा लोग होते हैं, यानी दुनिया के ऑलमोस्ट 99% लोग। ये बहुत ही हार्ड वर्किंग होते, रोज सुबह आठ बजे उठते, अपने मन को मार के ऑफिस में जाते और अपने बॉस के ऑर्डर्स पूरे करते। लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये 99% लोगों के पास दुनिया के सिर्फ 5% वेल्थ है।
अब इस कैटेगरी में सबसे ज़्यादा लोग इसीलिए होते हैं क्योंकि हमें बचपन से बाय डिफ़ॉल्ट इसी कैटेगरी के लिए तैयार किया जाता है। POOR लोगों का MINDSET कैसा होता है, इसको हम इस VIDEO के सेकंड पार्ट में थोड़ा डिटेल में डिस्कस करेंगे। लेकिन ये कैटेगरी के लोगों को सिर्फ एक ही जगह से इनकम मिलती है, वो होती है उनकी जॉब से आई हुई सैलरी। और इसीलिए इनकी लाइफ का प्राइमरी फोकस होता है जॉब सिक्योरिटी। और इसी वजह से इन लोगों के लिए अमीर बनना इम्पॉसिबल होता है, क्योंकि यहाँ पे आप अपना टाइम बेच के पैसा कमा रहे हो और शुरुआत में आपकी सैलरी बहुत कम होती है, लेकिन लोगों के डिजायर्स बहुत ज़्यादा होते हैं और इसीलिए लोग स्टार्ट में ही अपने आप को एक बहुत बड़े लोन में फंसा देते हैं, जैसे 20-25 साल का होम लोन या फिर 8-10 साल का कार लोन। और इसीलिए इनके लिए जॉब सिक्योरिटी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, क्योंकि उनको हर महीने कंटिन्यूसली पैसा चाहिए होता है अपनी ई एम आईज को पे करने के लिए। और इसीलिए नसीम तालिब ने एक बहुत ही इंटरेस्टिंग लाइन कही थी कि दुनिया की तीन सबसे बड़ी एडिक्शन होती है ड्रग्स, कार्बोहाइड्रेट्स और मंथली सैलरी। अगर कोई भी महीना इनको सैलरी नहीं मिलती है तो इनको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है और इसीलिए जब भी इनको कोई जॉब से निकाल देता है तो ये जल्दी से कोई एवरेज जॉब ढूंढ लेते हैं, क्योंकि इनको सैलरी से एडिक्शन हो जाती है। और फिर ये एम्प्लॉयज़ बहुत ज़्यादा मेहनत करते ताकि उनके बॉस उनको जॉब से निकाल ना दे, लेकिन उनके बॉस उनको बहुत ही कम और सिर्फ उतनी ही सैलरी देते कि वो जॉब को छोड़ के चले ना जाए। बहुत ही कम लोगों को ये बात समझ आती है और इसीलिए मेजोरिटी लोग जॉब्स करते हैं। अब दोस्तों जॉब करना बुरी बात नहीं है, लेकिन ये एक सीढ़ी की तरह होती है, यहाँ से आपको ऊपर चढ़ के जाना होता है, जिसको हम थोड़ी देर में काफ़ी डिटेल में समझेंगे। फिर इसके बाद दूसरी कैटेगरी आती है एस, जिसमें आते हैं सेल्फ एम्प्लॉयड लोग, जैसे डॉक्टर्स, लॉयर्स, छोटी मोटी शॉप के ओनर्स। ये वो लोग होते हैं जो खुद अपना टाइम बेच के पैसा कमाते हैं। बस फर्क सिर्फ इतना है कि ये लोगों का कोई बॉस नहीं होता है। बहुत सारे लोगों को लगता है कि ये एक जॉब नहीं कर रहे, लेकिन सच ये है कि ये भी एक टाइप का जॉब है। बस फर्क सिर्फ इतना है कि इन्होंने अपना खुद का जॉब क्रिएट किया होता है, इसीलिए इन्हें सेल्फ एम्प्लॉयड कहते हैं। अगर ये लोग बीमार पड़ते तो इनको एम्प्लॉयज़ की तरह पेड लीव्स नहीं मिलती, और अगर ये अपने बिजनेस को अटेंड नहीं करेंगे तो इनको उस दिन का इनकम नहीं मिलेगा। तो दोस्तों ये थी लेफ्ट साइड की दो कैटेगरी, जिनके अंदर एक चीज़ कॉमन होती है, वो ये कि इनका टाइम पैसों से स्ट्रांगली कनेक्टेड होता है, क्योंकि ये अपने टाइम बेच के पैसा कमाते हैं। ज़्यादा पैसा कमाने के लिए इन्हें ज़्यादा टाइम देना पड़ेगा, जैसे ओवर टाइम या छुट्टी के दिन ज़्यादा काम करना, और इसीलिए ये दोनों कैटेगरी में अमीर बनना इम्पॉसिबल होता है। फिर तीसरी कैटेगरी में आते हैं बिजनेस ओनर्स। इनका फोकस होता है कि स्मार्ट लोगों को अपनी कंपनी में जॉब देके उनसे काम कराने का, और अगर इनके पास पैसा नहीं भी होता है तो भी ये दूसरों का पैसा लेके बिजनेस शुरू कर सकते और उनके पार्टनर्स बन जाते हैं। शुरुआत में इन्हें बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है और रिस्क भी लेना पड़ता है, लेकिन ये सेक्रीफाइस शॉर्ट टर्म के लिए होता है, जब तक इन्होंने अपना सिस्टम, प्रोसेस, पॉलिसी और बिजनेस सेटअप ना कर लिया हो, जिसकी वजह से इनके एम्प्लॉयज़ रोज़ खुद से ही अपना काम करते और इनको और अमीर बनाते। फिर फाइनली फोर्थ कैटेगरी में आते हैं इन्वेस्टर्स। ये वही फाइनेंशियली स्मार्ट लोग होते हैं जो अपने पैसों को काम पे लगाते हैं और बिना काम किए इन्हें इनकम मिलती है, जिसे हम पैसिव इनकम कहते हैं। क्योंकि दोस्तों पैसों से आप नो डाउट बहुत सारी चीज़ें खरीद सकते हो, जैसे कार, वॉचेस, वैकेशन, लेकिन पैसों से आप अपना खुद का टाइम खरीद सकते हो और सबसे इंपॉर्टेंट आप दूसरों का टाइम खरीद सकते हो, यानी आप लोगों को रेंट पे ले सकते हो, जिसकी वजह से हमें किसी और को अपना टाइम बेचना नहीं पड़ेगा और एक्चुअली में हम आज़ाद रहेंगे।
और फिर जब आपके पास और ज़्यादा टाइम होता है तो आप और ज़्यादा अपॉर्चुनिटी ग्रैब कर पाओगे और ज़्यादा बिजनेस और इन्वेस्टमेंट्स कर पाओगे, जिससे आप और ज़्यादा सक्सेसफुल होते रहोगे। तो इसीलिए दोस्तों आपका अल्टीमेट गोल यही होना चाहिए कि आपको अपनी इनकम को अपने टाइम से डिस्कनेक्ट करना है, क्योंकि Elon Musk, Bill Gates, Warren Buffett इन सबको भी दिन में 24 घंटे ही मिलते हैं और एक लेबर को भी उतना ही टाइम मिलता है। लेकिन वो लेबर शायद इन बिजनेसमैन लोगों से और ज़्यादा मेहनत करता होगा, लेकिन वो इससे कभी अमीर बनेगा नहीं। तो इसीलिए अगर आप ये लेफ्ट साइड की दो कैटेगरी में हो तो आप एक लिमिटेड पैसा कमा सकते हो और वो भी बहुत ही लिमिटेड टाइम के लिए, यानी जब तक आप फिट रहते हो। लेकिन दोस्तों पैसा हमेशा फिट रहता है और 24 घंटा काम करते रहता है और इसीलिए लोग आजकल STOCKS में इन्वेस्ट कर रहे हैं, क्योंकि जब हम STOCKS में इन्वेस्ट करते हैं तो भले ही हम एक छोटा सा अमाउंट इन्वेस्ट करते हैं, जैसे हज़ार या दो हज़ार रुपया, लेकिन उससे आप एक कदम लेते हो अपनी इनकम को अपने टाइम से डिस्कनेक्ट करने के लिए। क्योंकि जब आप डिसिप्लिन के साथ लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग करते हो और धीरे धीरे करके जब आपका INVESTMENT पोर्टफोलियो ग्रो होता है तो आपकी लाइफ में एक टाइम ऐसा जरूर आएगा जब जितना पैसा आप साल भर सैलरी से कमाते थे उससे ज्यादा आप एक ही दिन में बिना कोई काम किए अपने INVESTMENT पोर्टफोलियो से कमा रहे हो। तो इसीलिए अगर आपको STOCKS में इन्वेस्ट करना है तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन की लिंक पर क्लिक करके फ्री में अपना Demat Account ओपन कर सकते हो और घर बैठे बैठे अपने फाइनेंशियल फ्रीडम की शुरुआत कर सकते हो। क्योंकि दोस्तों जब भी कोई बच्चा अमीर घर में पैदा होता है तो वो डायरेक्टली या तो इन्वेस्टर बनता है या कोई बिजनेसमैन। जैसे अगर इलॉन मस्क का बेटा हुआ तो उसे खुद इतनी मेहनत करके अपने INVESTMENT अकाउंट्स ओपन करने की जरूरत नहीं होगी, उनके DAD उनके लिए पहले ही कर देंगे। और इसीलिए अमीर लोग और ज़्यादा अमीर होते रहते हैं और मिडिल क्लास लोगों को इन्वेस्टिंग के बारे में इतना पता होता नहीं है, उनके पेरेंट्स सिखाते नहीं है और ना ही हमें स्कूल में ये सब सिखाया जाता है, जिसकी वजह से मिडिल क्लास लोग हमेशा स्ट्रगल करते रह जाते हैं। तो इसीलिए अपने आप को फाइनेंशियली एजुकेट करने के लिए आपको हमेशा अपनी नॉलेज को इम्प्रूव करना होगा, जिसके लिए आप कंटिन्यूसली बुक्स रीड कर सकते हो या ऑडियो बुक्स सुन सकते हो। जैसे एक प्लेटफॉर्म है कुकू एफएम, जो हमारे आज के एजुकेशनल स्पॉन्सर है। ये इंडिया का लीडिंग ऑडियो बुक प्लेटफॉर्म है, जहाँ पे थाउजेंड आवर्स से भी ज़्यादा का कंटेंट अवेलेबल है। वेरियस ऑडियो बुक्स जैसे सेल्फ हेल्प, इन्वेस्टिंग, फिक्शन और नॉन फिक्शन बुक्स यहाँ पे अवेलेबल है ऑडियो फॉर्म में। इस ऐप को डाउनलोड करने की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहाँ जाके इसे चेक कर सकते हो। इनका ईयरली सब्सक्रिप्शन 399 का होता है, लेकिन अगर आप I N fifty coupon code use करते हो तो आपको 50% डिस्काउंट मिलेगा इनके एनुअल सब्सक्रिप्शन पे, मतलब वन नाइनटी नाइन रुपीज़ में। लेकिन ये ऑफर सिर्फ फर्स्ट टू फिफ्टी यूजर्स के लिए वैलिड है। फिर दोस्तों नेक्स्ट लेसन ये है कि अमीर लोग बाकी 99% लोगों से बहुत ही अलग सोचते हैं। उनकी सोच ये होती है कि या तो आप पैसों के लिए काम करते हो या पैसा आपके लिए काम करता है। तो अब हम बाकी 99% लोगों की बात करते हैं, क्योंकि बचपन से हम मिडिल क्लास लोगों को यही सिखाया जाता है कि अगर आपको लाइफ में सक्सेसफुल होना है तो आपको अच्छे से पढ़ाई करनी होगी, अच्छे मार्क्स लाने होंगे, फिर एक अच्छे कॉलेज से अच्छी डिग्री चाहिए होगी, जिससे अल्टीमेटली आपको एक अच्छा जॉब मिलेगा और फिर आप आराम वाली ज़िंदगी जी पाओगे। और इसीलिए जब कोई बच्चा पैदा होता है तो उसके पैदा होने से लेके 20 साल तक वो बच्चा सिर्फ एक ही चीज़ के पीछे भागता है, वो होता है ज़्यादा मार्क्स। मतलब सिंपल लैंग्वेज में अगर मैं कहूँ तो हमारा एजुकेशन सिस्टम हमें ये सिखाता है कि लाइफ में सक्सेसफुल होने के लिए सबसे पहला स्टेप आपको ये लेना है कि आपको ए स्टूडेंट बनना है, मतलब फर्स्ट रैंक लाना है।
लेकिन ROBERT के अकॉर्डिंग ये थिंकिंग सही नहीं है, क्योंकि अगर आप इस वर्ड सक्सेस की डेफिनेशन को देखते हो तो इसका मतलब ये होता है the accomplishment of an aim और पर्पस। तो लाइफ के शुरू के 20 सालों में अच्छे मार्क्स लाना हमारे लिए सक्सेस की निशानी होती है। फिर उसके बाद एक अच्छी जॉब मिल जाना हमारे लिए सक्सेस की निशानी होती है। और फिर उसके बाद जिसके पास बड़ा घर और बड़ी कार होती है तो उसी को हम सक्सेसफुल कहते हैं। लेकिन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है कि क्या आप इतने स्मार्ट और समझदार हो ये पता लगाने के लिए कि आपको लाइफ में किस चीज़ को अपना एम और पर्पस बनाना चाहिए। लोग पढ़ाई करके फर्स्ट रैंक लेके तो आ जाते, लेकिन क्या वो लाइफ में सक्सेसफुल होते? क्योंकि उनके दिमाग में उस सब्जेक्ट के अलावा किसी भी चीज़ की इतनी नॉलेज होती नहीं है और इसीलिए वो आउट ऑफ बॉक्स कभी सोच नहीं पाते। और मेजोरिटी लोग जो आपको सक्सेसफुल दिख रहे हैं, जिनके पास एक बड़ी कार और बड़ा घर है, वो एक्चुअली में हो सकता है एक फेलियर और रिग्रेट वाली लाइफ जी रहे हो। वो दूसरों को देख के, दूसरों को दिखाने के लिए ये सब चीज़ें लोन पे ले रहे हो और फिर ज़िंदगी भर उसकी ईएमआई भरते और फिर उसके बाद जब उनको अच्छी बिजनेस या कोई अच्छी जॉब की अपॉर्चुनिटी आती है तो वो उसे ग्रैब नहीं कर पाते, क्योंकि वो लोन के ट्रैप में फंसे हुए होते। और जिस घर के लिए वो दिन रात मेहनत करके पैसा कमाते, उसकी ईएमआई पे करने के लिए उसी घर में वो सबसे कम टाइम स्पेंड करते, क्योंकि वो पूरा दिन ऑफिस में होते। मतलब अल्टीमेटली मेहनत तो ये ए ग्रेड के अच्छे स्टूडेंट सबसे ज़्यादा करते, हार्ड वर्किंग भी बहुत होते, लेकिन उसका फ़ायदा कोई और ले जाता है। और जब वो अपनी साठ साल की एज में रिटायर होते तो उनके पास रिग्रेट, मिस्ड अपॉर्चुनिटीज़ और थोड़ी बहुत सेविंग्स के अलावा कुछ होता नहीं है। तो इसीलिए लाइफ में सक्सेसफुल होने के लिए हमें ये सीखना बहुत ज़रूरी है कि हम अपनी लाइफ में किस चीज़ को अपना एम और पर्पस बना रहे हैं। फिर दोस्तों नेक्स्ट लेसन ये है कि आपने ये लाइन तो कभी ना कभी ज़रूर सुनी होगी कि अमीर लोग और अमीर होते जा रहे हैं और गरीब लोग और गरीब। आज मैं आप लोगों को इसका रियल रीज़न बताता हूँ। मान लो एक अमीर आदमी है जिसकी इनकम काफ़ी अच्छी है, जैसे मान लो वो महीने में एक लाख रुपया कमाता है, तो जैसे ही उसको सैलरी मिलती है तो वो फिफ्टी परसेंट में अपना गुजारा कर लेता है, अपनी चार पाँच साल पुरानी कार को ड्राइव करता है, दो साल पुराने फ़ोन को यूज़ करता है और एक सिंपल लाइफ जीता है जिसके लिए वो ज़्यादा खर्चे नहीं करता है। और वो अपनी बाकी की फिफ्टी परसेंट इनकम को अच्छी जगह इन्वेस्ट करता है, जैसे STOCKS में या रियल एस्टेट में, जिससे उसकी इनकम के साथ साथ उसके assets भी फ्यूचर में ग्रो होते हैं। लेकिन दूसरी तरफ एक मिडिल क्लास इंसान जो मान लो इतना ज़्यादा अर्न नहीं करता है, जैसे इमेजिन कर लो वो मंथली ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ कमाता है, पर जैसे ही उसकी सैलरी आती है तो उसको भी अपना गुजारा करने के लिए उसकी सैलरी का फिफ्टी परसेंट लगता है, मतलब ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़। लेकिन वो बाकी फिफ्टी परसेंट से लाइबिलिटीज़ खरीदता है, जैसे वो कार खरीद लेगा या कोई महंगा फ़ोन खरीद लेगा या फिर फॉरेन ब्रांड्स के कपड़े खरीद लेगा, जिससे उसकी सारी मेहनत की कमाई चली जाती है। अब दोस्तों ऐसा करने से शायद वो RICH दिखता हो, उसके आसपास के लोग उसे देख के सोचते होंगे कि ये कितना अमीर है, और इसीलिए उसके फ्रेंड्स जब उसको इन्वेस्टिंग के बारे में पूछते तो वो कहता है कि अरे स्टॉक मार्केट ये तो बहुत ही रिस्की है, यहाँ पे तो पैसा डूबने का चांस होता है, मैं तो कार खरीदने वाला हूँ और अपनी लाइफ को एंजॉय करने वाला हूँ। लेकिन दोस्तों सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि ऐसे लोग एक्सपेंसिव कार खरीद लेते हैं जिसकी वैल्यू टाइम के साथ धीरे धीरे करके कम होती रहती है, ये बात गारंटीड है। लेकिन जहाँ बात आती है स्टॉक मार्केट की, तो यहाँ पे हो सकता है कि उसके पैसे डूब जाए, लेकिन ये भी हो सकता है कि उसको वहाँ से अच्छा प्रॉफिट मिल जाए और अगर वो उसे अच्छी तरह से सीख ले तो वो अच्छी खासी वेल्थ क्रिएट कर सकता है। लेकिन ये सब POOR MINDSET के लोग कभी ट्राई नहीं करते। और इसीलिए ROBERT की मैं एक बहुत ही पावरफुल लाइन यहाँ पे कहता हूँ कि rich people stay rich by acting poor and poor people stay poor by acting rich.
मतलब अमीर लोग और अमीर होते रहते क्योंकि वो बिल्कुल सिंपल और एक ऑर्डिनरी लाइफ जीते। वो अपने पैशन को और अपने फ्री टाइम को ज़्यादा वैल्यू करते, लेकिन गरीब लोग और ज़्यादा गरीब होते रहते क्योंकि वो अमीर दिखने की कोशिश करते। और काफ़ी सारे मिडिल क्लास लोगों का पैशन ये होता है कि उन्हें शॉपिंग करना पसंद है, उन्हें पैसे खर्चे करना ज़्यादा पसंद है। तो इसीलिए आपको अपने आप को राइट लोगों के बीच सराउंड करना होगा। अगर आपके फ्रेंड्स इन्वेस्टिंग नहीं करते तो आप सोशल मीडिया पे INVESTMENT अकाउंट्स को फॉलो कर सकते हो, ताकि एटलीस्ट सोशल मीडिया पे आप सही लोगों के बीच में होगे। तो इसीलिए अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लो और बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि आपसे कोई ऐसे वैल्यूएबल वीडियोस मिस ना हो जाए। फाइनली मैं सिर्फ इतना ही कहूंगा कि आपको अपनी लाइफ में कुछ इंपॉर्टेंट फैसले लेने होते जो उस वक्त आपको थोड़े रिस्की लगेंगे, थोड़े अलग भी लगेंगे, जैसे खुद पे इन्वेस्ट करना, STOCKS या बिजनेस में पैसा लगाना, क्योंकि मेजोरिटी लोग ये नहीं कर रहे। बहुत सारे लोग आपसे अग्री नहीं करेंगे। इनफैक्ट हो सकता है कि आपके पेरेंट्स भी शायद आपसे अग्री ना करें, वो कहेंगे कि आप ज़्यादा रिस्क ले रहे हो, पैसा वेस्ट कर रहे हो, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, क्योंकि वो सभी उस 99% की कैटेगरी में आते हैं जिन्होंने कभी RICH लोगों की तरह सोचा नहीं। लेकिन ROBERT KIYOSAKI एक बहुत ही पावरफुल लाइन कहते कि उन्होंने कोई भी अमीर आदमी ऐसा नहीं देखा जिसने अपनी लाइफ में कभी पैसे नहीं खोए। मतलब हर अमीर इंसान ने अपनी लाइफ में कभी ना कभी किसी INVESTMENT या बिजनेस में पैसे लूज किए हैं, लेकिन ROBERT ने ऐसे POOR लोग बहुत देखे जिन्होंने कभी भी पैसा लूज नहीं किया है, क्योंकि उन लोगों ने कभी इन्वेस्ट किया ही नहीं है। INVESTMENT का नाम सुनते ही उनके दिमाग में डर पैदा होता है, तो जब आप इन्वेस्ट करोगे ही नहीं तो लूज करोगे क्या? तो लाइफ में बहुत ज़्यादा सेफ खेलने के चक्कर में वो अल्टीमेटली एक बहुत ही बड़ा प्राइस पे करते हैं। तो इसीलिए आपको INVESTMENT में पैसा लूज करने से डरना नहीं चाहिए, आपको इस बात से डरना चाहिए कि कहीं आपको अपनी लाइफ के आखिरी दिन तक फोर्सफुली काम ना करना पड़ जाए। तो दोस्तों आज की VIDEO में इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि आपको इस VIDEO से कुछ ना कुछ सीखने जरूर मिला होगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूल जाना और VIDEO को लाइक जरूर करना ताकि ये फाइनेंशियल नॉलेज और लोगों तक पहुंच सके। कुकू एफएम को डाउनलोड करने की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है और फ्री में एक इन्वेस्टिंग अकाउंट ओपन करने की लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में है। आप लोग मुझे नीचे कमेंट करके बताओ कि मैं कौन सी टॉपिक पे अपना अगला VIDEO बनाऊं। VIDEO पसंद आया तो इसे लाइक करो, नहीं पसंद आया तो डिसलाइक करो। आपका वैल्यूएबल टाइम देने के लिए thank you and good bye.